गाजियाबाद में पुलिस ने बच्चे का मर्डर करने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार किया, तीसरे की तलाश कर रही है। पुलिस का दावा है कि बच्ची के पिता की दो हज़ार पंद्रह में मृत्यु हो गई थी। बीमा का तीस लाख बच्चे को मिलना था, यही हत्या की वजह बन गया। इधर परिजनों का आरोप है कि पुलिस शव को जबरन अंतिम संस्कार के लिए ले गई।
दरिंदगी, हैवानगी, अत्याचार, Ghaziabad police पर आरोपों की बौछार, लापरवाही, जबरन अंतिम संस्कार।
गाजियाबाद के नंदग्राम थाना क्षेत्र से एक ग्यारह वर्षीय बच्ची का किडनैप हो जाता है और फिरौती के लिए मांगे जाते हैं तीस लाख रुपए। उसके बाद जब फिरौती नहीं मिलती तो बुलंदशहर में बच्ची की हत्या कर दी जाती है।
जो ग्यारह साल की बच्ची गाजियाबाद के नंदग्राम के इलाके बीते बीस नवंबर को गायब हुई थी, उसका शव पोस्टमार्टम के बाद नानी के घर पहुंचा, लेकिन उसके बाद आरोप लगा कि पुलिस जबरन अंतिम संस्कार के लिए शव ले गई है।
घर पर मौजूद हैं हम, ये नानी है बच्ची की, जिन्होंने बच्ची को ग्यारह वर्ष तक पाला पोसा, आज उसकी डेड बॉडी घर पर आई है। क्या
जबरदस्ती लेके जा रहे भैया, हमें भी, हम संस्कार नहीं कर सकते उसका जी। मैंने बारह साल तक पाली वहाँ।
आरोप है कि बीस नवंबर को किडनैप हुई बच्ची के फिरौती के फोन आते हैं। पुलिस को जानकारी दे दी गई थी, लेकिन पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की।
मैं यहाँ का निवासी हूँ और बच्ची जन्म से ही अपनी नानी और अपने मामा के पास रहती थी। दो दिन पहले उसका किडनैप हुआ। किडनैप की सूचना इन्होंने तत्काल पुलिस वालों को, जैसे ही इनके पास फिरौती के लिए फ़ोन आया, इन्होंने तुरंत फ़ोन किया पुलिस वालों को। पुलिस की टीम इनके पास आई और उसके बाद ढूंढने का सिलसिला चालू हुआ। लेकिन कल कल सुबह ये पता चला कि बच्चे की डेड बॉडी बुलंदशहर में पाई गई है। फिर कल हमें बॉडी नहीं मिली है।
समय पर पुलिस को जानकारी दी गई, लेकिन आरोप है कि पुलिस ने कार्रवाई नहीं की। बाद में पुलिस ने जानकारी दी बच्ची को शव बुलंदशहर में मिला है। उस समय परिजनों ने हंगामा किया तो पुलिस ने क्या कहा था वो सुन लीजिए।
पापियों की सजा दिलाना का काम हम लोग का है। आप बिल्कुल जो नहीं बाद में करें, मैं समझ रहा हूँ भाई, हम लोगों को भी उतने पीड़ा है।
पुलिस ने बच्ची का मर्डर करने वाले आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस का दावा है कि बच्ची के पिता की दो हज़ार पंद्रह में मृत्यु हो गई थी। इसी से जुड़ा बीमा का तीस लाख बच्ची को मिलना था, यही हत्या की वजह बनी।
अपने निशाना पर गन्ना की खेती में बच्चे का रिकवरी किया है और उसको हमने पी एम के लिए भेजा था बुलंदशहर में। बुलंदशहर में पी एम भी हुई थी। पी एम होने के बाद वहाँ पे उसका अंतिम संस्कार करा दिया और उसको तुरंत पुलिस ने तीनों अपराधी का गिरफ्तार किया है और बाकी एविडेंसेस कलेक्ट कर रहा है। इनके लिए सख्ती से सख्ती हम लोग पूरा एविडेंस कलेक्ट करके उनके कोर्ट में सजा जल्दी से जल्दी दिलवाएंगे। जो उस परिवार के पास ऐसी स्थिति में नहीं था, उनका जो दादा और दादी के पास जो बबलू बैठता उठता था, उन्होंने दादा ने बबलू के पास शेयर किया था।
Ghaziabad police के इसी वादे पर भरोसा कर बच्ची के परिजनों ने पोस्टमार्टम कराया था। पोस्टमार्टम के बाद शव मृतका की नानी के घर आया। पुलिस जबरदस्ती इस शव को दाह संस्कार के लिए लेकर चली गई।
गाजियाबाद के थाना नंदग्राम क्षेत्र से बीस नवंबर को एक ग्यारह वर्षीय बच्ची का किडनैप हो जाता है। किडनैप पर बुलंदशहर में ले जाकर उस बच्ची को मौत के घाट उतार देते हैं। वहीं Ghaziabad police ने इस पूरे मामले का खुलासा किया और खुलासे में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया, जिसमें एक बदमाश अभी भी पुलिस की गिरफ्त से दूर है, जिस पर पच्चीस हजार रुपये का इनाम भी घोषित कर दिया गया है। गाजियाबाद से ABP Ganga के लिए मैं शक्ति सिंह।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।